तो आइएगा दोस्तों, आज हम ladies suit colour और bottom के बारे में बताएंगे किस प्रकार से हमें चढ़ाना और बनाना है कॉलर। तो यहाँ पे हम bottom पहले से ही ये मोड़ रखा है, तो यहाँ पे हम अपनी लैश ये नीचे की आप देख सकते हैं, तो हम लैश में उल्टा सीधा देख लेंगे। फूल हमारे ऊपर की तरफ आना चाहिए, इस प्रकार से, इस हिसाब से आना चाहिए। तो यहाँ पे हम दबाव काट देंगे और इस प्रकार से हम लैस हम नीचे की तरफ निकाल लेंगे। मात्र हम हमें सिलाई भर इस प्रकार से ले लेना है और इस सिलाई को हम बिल्कुल सीधी, जिस हिसाब से हमारी सिलाई पहले वाली लगी है उसको देख करके इस प्रकार से बिल्कुल सीधी हमें ये लेस लगाना है। अब यहाँ पे रोक लेंगे और ये जो हमारा बढ़ा हुआ है लेस, इसको कटिंग कर देंगे और इसको इस हिसाब से मोड़ लेंगे और इस हिसाब से सिलाई से रोक देते हैं। अब इसके बाद में इधर हम दोबारा सिलाई से रोक लेते हैं। नीचे वाली जो है हमारी बिल्कुल बराबर इसी पे चला लेना चला लेना है, क्योंकि इतना ही हम नीचे का bottom मोड़ा था डबल फोल्ड में, उसी हिसाब से ये डबल हो चुका है। अब इधर की जो हमारी ये साइड है यहाँ की, इसको हम इस प्रकार से ये साइड रोक लेते हैं। इसी प्रकार से दूसरे तरफ भी रोक लेते हैं सिलाई से। अब ये हमारे bottom में इस प्रकार से लेस लग चुकी है। अब हम आपको कॉलर के बारे में बताएंगे। तो यहाँ पे पहले हम धागा इस प्रकार से हटा देते हैं, इसको देख लेते हैं कच्चा तो नहीं रह गया। अब इसके बाद में हम अब आ जाते हैं कॉलर की तरफ। तो इसमें पहले हम बीचों बीच में इस प्रकार से गले को बराबर कर लेंगे और यहाँ पे एक गुटका उठा लेते हैं। अब ये बीचों बीच में हमारा गुटका हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद में हम ये हमारी कॉलर है, अब इसको हम पेस्टिंग पहले कर रखते हैं, यहाँ पे इस प्रकार से सिलाई लगा लेते हैं। अब नीचे का अस्तर हम लेंगे।
अब ये हमारा कपड़ा है। अब इसी पे हम इस प्रकार से रख लेंगे और इस हिसाब से सिलाई बकरम से हट करके एक सूत नीचे की तरफ रखना है। ऐसा नहीं आप बकरम पे सिलाई लगा दें जिससे हमें पलटने में दिक्कत हो, तो बकरम से नीचे नीचे ही सिलाई लगाना है इस प्रकार से। अब इसका दबाव हम इस हिसाब से कटिंग, अब इस हिसाब से हम कपड़े को कटिंग कर लेते हैं दबाव को। अब इसके बाद में हम इधर आधा इंच ज़्यादा रख लेंगे। अब इसको पलट लेते हैं। अब इसके बाद में हम इसके ऊपर की सिलाई बिल्कुल किनारे की कदर की यानी लगा लेंगे इस प्रकार से। ये हमारी कॉलर साढ़े दस इंच की है, आपको बता दिया है साढ़े दस इंच की कॉलर है। और इसको इस प्रकार से हम बीचों बीच में करके यहाँ पे गुटका उठा लेंगे। अब हम सूट को उठाते हैं। यहाँ पे एक गुटका लगा है, ये वाला गुटका लगा है और ये वाला यहाँ पे गुटका लगा, तो गुटका को गुटका एक समान बराबर रख करके और इस प्रकार से हम जितना दबाव हमने लिया था आधा इंच, उसी हिसाब से हम सिलाई लगा लेते हैं। अब एक साइड की हमारी कॉलर चढ़ गई है। अब दूसरी तरफ हम चढ़ाएंगे तो इसको कॉलर को इस हिसाब से बराबर कर लेंगे, जहां से हमने सिलाई स्टार्ट की थी गुटके से, इस प्रकार से बराबर कर लिया है। अब यहाँ से हम सिलाई रखेंगे, जहाँ तक का हमारा गुटका है वहीं तक का इस प्रकार से ले जाएंगे, क्योंकि आगे हमारी सिलाई लगी है। अब इसको हम पलट लेंगे। अब ये हमारी सीधा तरफ आ जाएगी, क्योंकि उल्टा तरफ से हमने कॉलर चढ़ाया हुआ था। अब हम कॉलर को इस प्रकार से पक्की कर लेते हैं बराबर, बिल्कुल सिकुड़न नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल बराबर हमें पक्की करना है इस प्रकार से। अब ये हमारी कॉलर पक्की हो चुकी है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमने कॉलरदार सूट की सिलाई आपको बताया है इस प्रकार। अब हमारी कॉलर इस प्रकार से बन करके पीस तैयार हो चुका है। इसी प्रकार से आप कॉलरदार सूट।